दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट और अहम अपडेट। राजस्थान में दोस्तों, पूरे राजस्थान में धारा 144 लगा दी गई है और इसका कारण ये है दोस्तों, उदयपुर में एक युवक की हत्या कर दी गई और उस हत्या के बाद पूरे राजस्थान में उन वो वीडियो वायरल किया गया उन उन्मादी तत्वों के द्वारा जिन्होंने हत्या की। और दोस्तों उसके बाद हालात तनावपूर्ण है पूरे उदयपुर में और इसके साथ पूरे राजस्थान में, क्या देश भर में इस घटना की चर्चा हो रही है जो उदयपुर में घटी है। कन्हैया लाल नाम के टेलर की हत्या कर दी गई और उसी के मद्देनज़र पूरे राजस्थान में सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए पूरे राजस्थान में इंटरनेट बंद यहाँ पर रहेगा। अगले 24 घंटों के लिए इंटरनेट को पूरे राजस्थान में बंद कर दिया गया है। इसके अलावा ये देखिए, जालोर, बाड़मेर सहित छः ज़िले पूरे राजस्थान के आदेश आ चुके हैं। उदयपुर, करौली, सब जगह पूरे के पूरे जो 33 के 33 ज़िले हैं उनमें इंटरनेट बंद रहेगा। इसके अलावा धारा 144 भी लागू कर दी है और उदयपुर की जो घटना है उसके लिए एसआईटी का भी गठन किया गया। एडीजी अशोक राठौड़ इसके चीफ रहेंगे, एटीएस आईजी प्रफुल्ल कुमार और एक एसपी और एडिशनल एसपी भी इस घटना की जांच करेंगे। एसआईटी का गठन और ये आदेश है जयपुर संभाग के, जिसमें पाँच छः जिले आते हैं उन पे भी इंटरनेट बंद रहेगा। अलवर, दौसा, जयपुर यानी कि पूरा राजस्थान रहेगा दोस्तों। ऐसे मैं दो तीन आदेश आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो देखिए आप लोग, ये यहाँ पर देखिए जोधपुर संभागीय आयुक्त का है, सब जगह इंटरनेट बंद रहेगा। और ये यहाँ पर दोस्तों उच्च स्तरीय मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक बैठक हुई है जो सी एस उषा शर्मा जी हैं उनके द्वारा, और इस बैठक में प्रदेश भर में सुरक्षा चौकसी बरतने के निर्देश दिए गए हैं। 24 घंटे के लिए इंटरनेट सभी जिलों में यहाँ पर बंद रहेगा एक महीने तक। दोस्तों यहाँ पर धारा 144 पूरे राजस्थान में लागू होगी। चार से अधिक लोग एक, एक साथ इकट्ठे नहीं हो सकते, इस तरीके के आदेश यहाँ पे दिए गए हैं। पूरे राजस्थान में ये आदेश जारी किए गए हैं दोस्तों। तो धारा 144 लागू रहेगी, धरना, जुलूस, प्रदर्शन ये नहीं हो पाएंगे। और इसके साथ ही अगले 24 घंटे तक जो इंटरनेट है पूरे राजस्थान में बंद रहने वाला है। ठीक है, आग, अगर आप लोगों का सवाल होगा तो दोस्तों मैं फ़िलहाल हरियाणा में अपनी ड्यूटी पर हूँ, इसलिए मेरा इंटरनेट तो दोस्तों चलता रहेगा। जो भी इन्फॉर्मेशन होगी टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप या अपने फेसबुक पेज के माध्यम से आप लोगों तक देता रहूँगा। जिनका नेट चल रहा है या राजस्थान से बाहर के लोग हमसे जुड़े हुए हैं उनसे कनेक्टिविटी बनी रहेगी। तो आप लोगों से भी निवेदन है, उक्त जो घटना हुई है उसकी हम कड़ी निंदा करते हैं, की भी जानी चाहिए। तो उस घटना के संबंध में आप लोग भी सोशल मीडिया पर या अन्य जो माध्यम हैं उन पर उस वीडियो को शेयर ना करें, क्योंकि वीडियो को शेयर करने पर भी सरकार ने यहाँ पर देखिए सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। जो उदयपुर का जो वीडियो घटना का, हत्याकांड का, वो वीडियो भी शेयर ना करें, ऐसा कहना है सरकार का कि इस पर भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी बिल्कुल सभ्य और साधारण तरीके से अपनी बात रखें। अगर आपको नहीं रखनी तो आप लोग बिल्कुल भी सोशल मीडिया पर ऐसी गलत टिप्पणी ना करें जिससे कि आपको दिक्कत हो। सभी लोग शांति व्यवस्था बनाए रखें, इस तरीके की हम भी आपसे अपील करते हैं और सरकार भी आपसे अपील करती है। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। और ये बिल्कुल बहुत ही निर्मम घटना थी जिसकी निंदा पूरे देश में की जा रही है और होनी भी चाहिए। और दोस्तों 144 लागू रहेगी, 24 घंटे इंटरनेट यहाँ पर आप लोगों का बंद रहेगा। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।